ये गाइस वेल्गा वेल्गम आट माय शानमी दोनू आपको ये बुग देके पता चल गया हो कि मैं आज किसके बारे में आपसे बात करने वाली हूँ यूपीड़ यूपीड़ का अभी कुछ न्यूस में आ रहा था कि हाँ यूपीड़ इस येर होने वाला है बट इसके एकदम सही नहीं आई है अप भी नोटिफिकेशन प्रॉपर नहीं आया है बट हो सकता है कि इस साल आपका यूपीड़ हो तो साथ-साथ में आपका सीट़ आहीं चुका है उसकी प्रेपरेशन आपको करती रहनी है और साथ-साथ में यूपीड़ का भी करता है अगर आपको यूपीड़ नहीं पता है क्या होता है तो ये होता है टीचर अलिजिबिल्टी टेस्ट जो की उतरब देश में होता है ये स्टेट लेवल का एकजाम है ठीक है और seated जा होते है center level के exam होते है तो यह ARIAN के book मैंने purchase किया था for the paper 1 तो paper 1 के लिए थी यह 1 to 5 के लिए ठीक है इसमें पूरा का पूरा यहां mention है कि इसमें complete coverage है क्योंकि आपके subjects तो सारे वही रहते हैं तो मैंने Hindi English मुझे चाहिए था तो मैंने Hindi English वाली book ले थी तो इसमें language 1 English है language 2 आपकी Hindi है इसके बाद mathematics है and environmental studies है अगर आप paper 2 का लेंगे तो जैसे seated वे होते subjects रहेंगे बड़ थोड़ा बहुत pattern अलग रहता है तो यह मैं book आपको दिखा दू यह ARIAN के book है ARIAN publications की नेक्स यहां पर आप देखते हैं तो यहां content क्या-क्या दिये हुए है सबसे पहले आपको यह वैसे एक साल पुरानी book है तो इसमें वाले content थे वैसे इसके बाद को exam हुआ नहीं है तो यहां पर देख लेते हैं कि solve paper आपके पास January 2020 का इसके बाद यहां पर 2018 का भी है 17 का है 16 का है ठीक है तो यह आपके previous यह question है next आपका यहां पर CDP section आजाता है जो कि child development है concept of inclusion यह साइच चीज़े आपने देखी होगी कि आपको CTR में भी दिखाई देती है CTR में भी होता है यह साइच चीज़े ठीक है ऐसे ही आपका language का भी है तो यह book आप अगर कर ले तो एक तरीके से तो जादा आपको बढ़ने की नहीं रहती है क्योंकि इसमें सारी की सारी चीज़े cover हो जाती है ठीक है language 1 भी है आपका यहां पर जिसके English प्रोव जाता है आपका poetry आती है फिर pedagogy है ठीक है तो यह सारी चीज़े हो गई इसके बाद हम देख लेते हैं और सारी चीज़े जो की है यहां आपकी language 2 में तो हिंदी रहता है आपका पटित अन पटित गर्दियांश हो गया सुच्छा शाष्ट्र मतलब पटागोजी रहती है इसके बाद mathematics में भी आप वही सारी चीज़े देखेंगे number and basic mathematical operations हो गए shapes and geometry होगी data handling हो गया measurements and unit हो गया यह आप picture भी lays कर screenshot ले सकते हो अगर आपको लेना है syllabus के लिए pedagogical issues है ठीक है इसके बाद ऐसे ही same रहता है e-wears के साथ आपका environmental studies के साथ content वही आप देखो के same headings है family and friends है food and nutrition shelter water travel things we make and do and pedagogy है आपकी so चीज़े वही है approach वगएरा वही सारी चीज़े है और कुछ भी change नहीं है इसके बाद यहाँ पर आपको paper दिया हुआ है जो कि paper जैसे मैंने आरियन के आपको book दिखाई ती heated की बस आप उसको लगा लीजे काफी सारी चीज़े आपकी cover हो जाएंगी और साथी साथ जैसे यहाँ पर आपको salt paper दिया हुआ है तो यहाँ पर आपको questions के answer दो दिये हुए है उसके साथ-साथ यहाँ आपको salt paper भी दिया हुआ है hints and solution के साथ proper solution दिया हुआ है ठीक है सिब question question लगा के नहीं पूरा पूरा proper यहाँ पे भी देखे यह 2018 वाले paper का है उसका भी हमें यहाँ पे solution दिया है तो सर्च हर चीज़ का आपको solution यहाँ mention है और लगती है बहुती कम book है बट है यह काफी सारे इसमें content आपके पूरे cover हो चुके है लगभग यह book आपकी आती है यहाँ पे हर pages तो उस तरीके से नहीं इसमें दिये हो है page number बट अलग-अलग page number mention है बट अप्रॉप्स 400 pages की यह होगी book लगभग लगभग ठीक है ओटो 500 pages की ठीक है तो यहाँ पे आप यह book जादा आपको महगी भी नहीं मिलती है और अलग-अलग book लेने से अच्छा है कि आप रॉपर एक book ले लीजेए 355 इसमें rate है मैंने काफी पहले लिया था तो अभी उसका प्राइस मुझे इतना पता नहीं होगा जो updated वाला होगा बट अगर आप इसको लेना चाहते है क्योंकि अरियन से आपको काफे जादा help उजाती है और काफे जादा beneficial होती आपके लिए क्योंकि जैसे कि मैं एक कोई subject आपको open करके दिखाती हूँ तो जैसे कि यहाँ पे मैं CDP ही open करती हूँ तो यहाँ पे भी देखे एक प्राइमली रेवल का आपको solve paper दिया हुआ है तो यह solve paper हर चीज के आपको दिये रहते है ठीक है जैसे कि यह देखे यह CDP section है number one है concept of development तो पूरा आप read करोगे जो भी चीज़े आपको highlighted करने आप highlight कर सकते हो ठीक है यह पूरा का पूरा फिर इसके बाद आपका CDP section है और देखे यहाँ पे section wise divided है यहाँ पे देखे प्याजे कोलबर वाइगोस की जो कि मैंने इस पे video अल्यड़ी बनाई है questions कि आप इसको भी लगा सकते है जैसे कि यहाँ पे यह assessment है तो यह assessment, assessment for learning क्या होता है formative assessment, assessment of learning क्या होता है principle of assessment तो यह तीनों assessment आपके बस आपको reading में time देना है अगर आप समझने में time ले रहे हो यह इससे assessment का एक topic करने में आपको लगे गाए यहाँ पे नगभग मेरे हिसाब से 10-20 minutes सगेंगे इसको आपको पूरा इतना read करने में तो यह पूरा आपका assessment टाला topic खताम हो जाएगा और साथी साथ यहाँ पे आपको practice question भी दिये हुए है यहाँ पे एक दो practice question या कम practice question या बहुत सारे practice question है यहाँ पे आप count कर सकते हो कि 236 यहाँ पे लास्ट टक वांसू 236 तक questions है इसके बाद फिर आपका है concept of inclusion तो यह next आपका inclusion वाला जो constructivism यह सारे चीजे है फिर इसमें फिर से अलग से आपके पूरे proper question है फिर chapter 3 आता है learning and pedagogy तो यह अलग अलग है आपके ठीक है तो यह हर एक chapter में ऐसे है और इसी तरीके से आपका maths में है और इसी तरीके का आपका English में भी है English में देखे passage 1 है इसके बाद यहाँ पे इसकी questions के answer आपको पीछे दिया रहते है देखे लेगे passage 10, passage 12, passage 18, 17 पूरा का पूरा यहाँ पे आपके passages खतम होंगे जहाँ passage आपके खतम होते हैं यहाँ आपको पूरे के पूरे passage के answers दिये रहते हैं इसको करने के बाद आप unseen passage जैती कि poetry आपकी शिरू हो जाएगी poetry भी एक नहीं है बहुत साले set है poetry के भी लगभग यहाँ पे देखे है set 22 तो 22 यहाँ पे आप लगा लोगे तो आपको पूरा का पूरा concept क्लियर ही हो जाएगा एक-एक जिन में एक-एक भी करते हो तो काफी जादा आपको क्लियर हो रहा है ठीक है तो यह सारी चीज़े हैं यहाँ पे अगर आपको करना है तो इसको आप start कर दीजे इसके बात यहाँ पे लिए कॉगनिटिविजम कोगनिटिविजम बहुत साथ इंपोर्टन है acquisition, learning, behavior, LAT तो यह सारी चीज़े आपके रहती है अगर आपको और बुक्स के अपडेट किसी भी subject के लिए चाहिए तो प्लीज कमें इन में कमेंट बॉक्स और इसके अपके बनाए खीक्टेट, युपटेट, लुपटेट लुपटेट, लुपटेट, लुपटेट इससेश अपुए ग्सके लिए और आपके बाएं और इसके लिए इन मेंगर्ट कोगनिए